जुआहर नवोदे विद्याले सगा करनाल में 65 वी राश्य मुख्य बाजी चैंपियंशिप 2019 अंडर 14 बोईस का आजन किया गया जिहां आज समापन समारों में केंद्रे खेल एवं युवा कारिकरम राज्य मंतरी कीरनरी जीजु ने विजेता खिलाडियों को पुरस्कार दे कर समानित किया यह 5 दीव से चैंपियंशिप 25 नमंबर को आरंब हुई थी और इसमें 14 से कम आई उबर के पूरे देश की 31 टीमों के 298 में खिलाडियों ने भाग लिया जिहां आपको पता दे कि केंद्रे खेल एवं युवा कारिकरम राज्य मंतरी ने विद्यारतियों प्रतिभागयों को संभोधित करते हुए कहा कि भारत सरकार खेलों को बढ़ावा देने के लिए निरंतर परियासरत है और खिलाडियों को प्रक्षिक्षन के लिए आवशक सुविधाय उप्लप करवाने के लिए भी प्रयास किये जा रहे हैं वहीं समापन समारों से पहले फाइनल मैच की सभी 11 बाउट खेली गई पहली फाइनल बाउट हर्याना के विनीद और CBSCW के मंशु के बीच हुई जिसे CBSCW के मंशु ने 4-1 से जीता दूसरी फाइनल बाउट पंजाब के अर्मान और हर्याना के सचिन कुमार के बीच हुई जिसे हर्याना के सचिन कुमार ने 4-1 से जीता तीसरी फाइनल बाउट CBCW के रूपक और दिल्ली के भविश्य के बीच हुई जिसे दिल्ली के भविश्य ने 5-0 से जीता चोथी फाइनल बाउट तमिल नाडू के M.K. शोर और चंडिगड के आलोक मोर ने 3-2 से जीता वहीं पांचवी फाइनल बाउट चंडिगट के आरेन और जारखंड के अनंद कुमार के बीच हुई जिसे चंडिगट के आरेन ने 5-0 से जीता वहीं चटी फाइनल बाउट नवोदे के मुहिट चोबे और हरियाना के निखिल के बीच हώी जिसे हरियाना के निखिल ने 5-0 से जीता वहीं आपको बतादे कि 11 फाइनल बाउट उत्राखंड के विवेक सिंग और हिमाचल पर्देश के अंकित कुमार के बीच हुई जिसे हिमाचल पर्देश के अंकित कुमार ने दो तीन के अंतर से जीता वहीं बेस्ट बॉक्सर भविश्य वत्स दिल्ली को चुना गया जिहां आपको बतादे कि सभी विजेता परती भागयों को कीरन रिजीजु के राजमंत्री सरतंत्र प्रभार भारत सरकार द्वारा स्वर्ण मैडल रजट मैडल एवं कांसे मैडल देकर प्रुस्कृत किया गया ओवर रॉल चैंपियन हरयाना की टीम को घोशित किया गया जोती गादन वोल्ड-class catering, centrally air-conditioned, lush green lawns, state-of-the-art lightning, a perfect venue for wedding, launching and parties, Raj Gharana and Jyoti Garden, a JBD Banquets Enterprise.